EINCIS ACADEMY के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। lucent general science में हम लोग फिजिक्स के जो OBJECTIVE QUESTIONS हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। उस क्रम में ये आपका दूसरा वीडियो है। मैं बता दूँ कि lucent general science RRB, SSC, even BPSC, state PCS के और भी जो एग्जाम्स होते हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। डायरेक्टली क्वेश्चंस यहाँ से आ जाते हैं। इवन आप अगर जब मैं आगे क्वेश्चंस कराऊँगी तो आप देखोगे कि कहीं ना कहीं किसी न किसी एग्जाम में इसके जो OBJECTIVE QUESTIONS हैं आए हुए हैं। ठीक है, तो पहला वीडियो उससे पहले डिस्कस हो चुका है जिसमें 51 क्वेश्चन तक डिस्कस हो गया है। फिजिक्स का भी कर रहे हैं, ऐसे ही सारे जितने साइंस टेक का दिया हुआ है OBJECTIVE QUESTION दिए हुए हैं। उसके बाद आपका, अ, बायोलॉजी के भी OBJECTIVE QUESTIONS हैं और केमिस्ट्री के भी हैं। तो सारे OBJECTIVE QUESTIONS हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जो कि साइंस का वेटेज बहुत ज़्यादा होता है एग्जामों में, सारे ही एग्जामों में के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वह railway का हो, चाहे ssc का हो, चाहे आपका स्टेट पीसीएस के एग्जाम्स हो। तो जो भी बच्चे इन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे स्टार्ट करते हैं। ये आपका lucent general science physics का सेकेंड टेस्ट है। इसके आने वाले वीडियोस में और भी टे-, ए, 10 टेस्ट मतलब टोटल बनेंगे फिजिक्स के, जिसमें सारा डिस्कस हो जाएगा। और उसके बाद हम साइंस टेक में भी 62 क्वेश्चन हैं वो डिस्कस कर लेंगे, और बायोलॉजी और ऐसे ही केमिस्ट्री का भी डिस्कस कर लेंगे। 50-50 क्वेश्चन के सेट में हम इसको डिस्कस करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, a body is, a body is undergoing non uniform circular motion, work done by radial force on the body is. तो वर्क डन क्या होता है? वर्क डन इक्वल टू होता है एफ डॉट एस, यानी कि इसको अगर खोलें तो एफ एस कॉस थीटा होता है। अब क्या है कि नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के केस में क्या हो रहा है कि कॉस थीटा, अ, जो आपका डिस-, अ, वर्क डन है वो आपका सेंटर की तरफ, अ, सॉरी, फोर्स आपका सेंटर की तरफ लग रहा है, और जो आपका मोशन हो रहा है वो टेंजेंट में हो रहा है, यानी एफ और एस के बीच में जो एंगल बन रहा है वो 90 डिग्री का बन रहा है, और कॉस 90 कितना होता है, जीरो होता है। इस तरीके से आपका वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक है, अगर आप एक्सप्लेनेशन से या फॉर्मूले से याद रखते हैं तो आपको लॉन्ग टाइम तक याद रहता है, इसलिए मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि linear momentum of a body is increase by 10%। ठीक है, एक बॉडी का लीनियर मूवमेंट हमने क्या किया, 10% से इंक्रीज कर दिया। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि percentage increase in its kinetic energy, इसके काइनेटिक एनर्जी में परसेंटेज इंक्रीज क्या होगा। तो यहाँ पे आप नॉर्मली जो मैथ्स का आप इंक्रीज का फॉर्मूला लगा सकते हैं, इंक्रीज से जो चेंजेस क्या होता है, तो रिजल्टेंट चेंज का जो फॉर्मूला होता है, अगर कोई चीज़ पहले तो हमें पता है कि मोमेंटम जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू हो जाएगा वेलोसिटी स्क्वायर के। ठीक है, तो अगर आप फॉर्मूला लगाओगे प्लस we और प्लस का चेंज आ रहा है तो प्लस we plus we और plus we square upon hundred हो जाएगा। ठीक है, तो आपका वी में कितना चेंज आ रहा है, टेन, तो टेन प्लस टेन, ठीक है, plus ten into ten divide by hundred हो जाएगा, ठीक है। ये फॉर्मूला मैथमेटिक्स में आपने पढ़ा होगा। तो आराम से आपका ट्वेंटी प्लस टेन इंटू ये कैंसिल आउट हो जाएगा, वन बचेगा, तो टोटल आ जाएगा ट्वेंटी वन। इस तरीके से अगर linear momentum of a body किसी की इंक्रीज हो रही है टेन परसेंट से, तो काइनेटिक एनर्जी में कितना चेंज आ जाएगा, ट्वेंटी वन परसेंट का। इस फॉर्मूले से आप निकाल लोगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है electrical potential energy V between the two charges varies with distance R. तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में और जो डिस्टेंस होता है उसके बीच में इन्वर्स रिलेशन होता है, यानी V directly proportional to one by R कहो या V inversely proportional to R कहो, दोनों ही स्टेटमेंट सही होंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है फॉर अ परफेक्टली इलास्टिक कोई कोलिजन है और अ परफेक्टली इन इनइलास्टिक कोलिजन है, values of coefficient of restitution क्या हो जाएंगे। अगर आपका परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होगा तो आपका वैल्यू ऑफ रेस्टिट्यूशन हो जाएगा जीरो, और परफेक्टली इन इलास्टिक के केस में क्या हो जाएगी, वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब सेम वही क्वेश्चन जैसे फिफ्टी थ्री था वैसे ये भी है। Linear momentum is increase by fifty percent, kinetic energy कैसे होगी, तो आप कैसे निकालोगे, fifty plus fifty plus fifty into fifty by hundred, ठीक है। तो यहाँ से फिफ्टी प्लस फिफ्टी हंड्रेड आ गया और into zero zero cancel out हो जाएगा और फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, तो आपका आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब देखते हैं इस क्वेश्चन में, इसमें आपका काइनेटिक, नेक्स्ट क्वेश्चन है kinetic energy of body is increase by three hundred percent, momentum of the body is increase by, अब इसमें उल्टा दे दिया, इसमें क्या है आपका काइनेटिक एनर्जी में चेंज दे दिया हुआ है और मोमेंटम में निकाल रहा है। तो अगर आप इस तरीके से जाओगे तो V, V plus V plus V square पर हंड्रेड करना पड़ेगा, जो कि एक लंबा प्रोसेस हो सकता है, कैलकुलेशन थोड़ी टफ हो सकती है, इसलिए आप ऑप्शन के जरिए जाओ मेरे हिसाब से तो सही रहेगा। अगर आप ऑप्शन को लेके चेक करेंगे तो hundred plus hundred reverse process लगाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Hundred into hundred divide by hundred, तो एक hundred eight hundred cancel out हो गया, hundred plus hundred two hundred plus hundred three hundred. इसका मतलब थ्री हंड्रेड अगर किसी काइनेटिक एनर्जी ऑफ बॉडी किसी की इंक्रीज हो रही है तो मोमेंटम में कितना चेंज इंक्रीज हो रहा होगा, हंड्रेड परसेंट हो रहा होगा, ठीक है। तो कभी-कभी ऑप्शंस की मदद से आपके क्वेश्चन इजीली निकल जाते हैं, इसको ऑप्शन की मदद से करने से ज़्यादा फायदा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका angular, sorry the moment of linear momentum. अगर आप लीनियर मोमेंटम का मोमेंट निकाल रहे हो तो वो क्या कहलाएगा, एंगुलर मोमेंटम कहलाएगा, ठीक है। इसको डायरेक्टली याद कर सकते हैं, मोमेंट ऑफ लीनियर मोमेंटम क्या कहा जाएगा, एंगुलर मोमेंटम कहा जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि angular velocity of a minutes hand of a clock in a radian per second. तो आपको इसके लिए एंगुलर वेलोसिटी का आपका फॉर्मूला आना चाहिए। तो एंगुलर वेलोसिटी क्या होती है, ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है टू पाई बाई Two pi by divide by T, ठीक है, जहाँ पर टी क्या है, टाइम पीरियड है, ठीक है। तो अब देखते हैं टू पाई, ठीक है, टू पाई तो टू पाई रहेगा, और अगर मिनट हैंड है तो उसका टाइम पीरियड क्या होगा, टाइम पीरियड होता है कि एक रिवोल्यूशन पूरा करने में जितना टाइम लगे, तो मिनट के जो आपकी हैंड होगी उसको लगेगा आपको सिक्सटी मिनट्स, बट आपको निकालना है इसमें रेडियन पर सेकेंड में, तो ये मिनट को सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करोगे, one minute equals to sixty second, तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी कर दोगे आपका, ठीक है, तो और टू से ये कैंसिल आउट करोगे तो थर्टी आ जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, pi divide by six into three eighteen hundred, ठीक है, निकल गया। फॉर्मूला याद करके रखना आपको, omega equals to that is omega क्या है, एंगुलर वेलोसिटी इक्वल्स टू आ जाएगा टू पाई बाई टी, ठीक है, टू पाई बाई टी आपका मिनट हैंड के लिए सिक्सटी मिनट हो जाएगी, और सिक्सटी मिनट को अगर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी, यानी कि और टू से सिक्सटी कैंसिल हो गया, थर्टी आ जाएगा, pi divide by eighteen hundred आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, when a ball is thrown vertically upward, ठीक है, वर्टिकली अपवर्ड किसी बॉल को आपने थ्रो किया, which of the following quantities remains constant during its motion. तो एनर्जी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, because energy can neither be created not destroyed, it can only be transformed from one form to another. तो एनर्जी को ना आप क्रिएट कर सकते हो ना डिस्ट्रॉय कर सकते हो, बस इसके फॉर्म को आप एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज कर सकते हो। ओके, ये SSC 2017 में क्वेश्चन आया हुआ है, ऐसे ही और भी एग्जामों में क्वेश्चन आया हुआ होगा क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनरली लोग सिली मिस्टेक कर देते हैं, बट अगर आपके दिमाग में है, रिवीजन किया है तो आप इजीली उस क्वेश्चन को गेट कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who was the first experimentally determine the value of universal gravitational constant G. तो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी की सबसे पहले वैल्यू किसने निकाली थी, हेनरी कैवेंडिश ने, ठीक है, हेनरी कैवेंडिश ने। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वैल्यू ऑफ जी, डायरेक्टली कभी कभी एग्जाम्स में आ जाते हैं। तो वैल्यू ऑफ जी आपका हो जाएगा six point six seven three into ten power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर, ठीक है, ये आप इसको याद कर लेंगे। At which of the following place weight of an object is maximum. तो अर्थ पे किसी भी बॉडी का, किसी भी ऑब्जेक्ट का वेट कहाँ पे मैक्सिमम होता है, तो पोल्स पे मैक्सिमम होता है। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट है satellite having the same orbital period as the period of rotation of earth about its own axis is known as. ठीक है, कोई भी सैटेलाइट जिसका सेम ऑर्बिटल पीरियड है जैसे कि अर्थ का है, ठीक है, अर्थ का अपनी एक्सिस पे है, ऐसे सैटेलाइट को हम क्या कहते हैं, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट। जियो मतलब पृथ्वी जैसा ही, पृथ्वी के कंपेरिजन में देखें तो ये एक स्टे-, स्टेशनरी रुका हुआ सैटेलाइट होगा, इसलिए इसको जियो स्टेशनरी सैटेलाइट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है the pressure of a fluid varies with depth. Depth H दिया हुआ, एस फॉर्मूला दिया है P equals to P naught rho G H, where rho क्या है, फ्लूइड डेंसिटी है। This expression is associated with. तो प्रेशर का फ्लूइड के साथ वेरिएशन किसने बताया था, पास्कल के लॉ ने बताया था। डायरेक्टली एग्जाम में आया हुआ है क्वेश्चन, ये CDS में आया है। CDS के क्वेश्चन, क्योंकि CDS का एग्जाम UPSC कराती है तो जनरली बहुत सारे एग्जामों में इसके रिपीटेशन के चांस रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कंसीडर अ हाइपोथेटिकल प्लेनेट लेना है कोई, ठीक है, whose mass and radius are both half that of earth. Earth के, अ, अ, इसका मास भी और रेडियस भी दोनों हाफ है, ठीक है, आर बाई टू है और मास एम बाई टू है। If G is the acceleration due to gravity on the surface of earth, the acceleration due to gravity on planet will be. तो इसके लिए आपको क्या है, आपको फॉर्मूला आना चाहिए। तो फॉर्मूला क्या होता है ग्रेविटी निकालने के लिए, जी की value G M M upon R square, ठीक है। अब जी तो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू तो चेंज नहीं होनी। मास क्या हो जा रहा है, हाफ हो जा रहा है, तो एम बाई टू कर दो, और रेडियस हो जाएगी आर बाई टू, तो आर बाई टू का करोगे तो आर स्क्वायर बाई फोर हो जाएगी, तो यानी कि फोर बाई टू हो जाएगा, तो टू इंटू टू यानी कि किसके इक्वल्स हो जाएगा, टू जी के इक्वल्स हो जाएगा। समझ में आ गया होगा, ठीक है, क्योंकि एम अपॉन आर स्क्वायर हो जाएगा और ये टू इंटू टू फोर ऊपर चला जाएगा, फोर बाई टू हो जाएगा, तो टू टाइम्स हो जाएगा ग्रेविटेशनल ग्रेविटी जो आपकी अर्थ पे है उसकी उस प्लेनेट पे क्या हो जाएगी, टू टाइम्स हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, once a satellite has been launch into orbit the only force governing its motion is the force of, क्या होगा, ग्रेविटी। ग्रेविटी जो होगी यही सिंगल फोर्स होगी। आगे बढ़ते हैं, if two satellites of different masses are revolving in the same orbit they have same, ठीक है, उनके प-, उनकी स्पीड भी सेम होगी और उनका टाइम पीरियड भी सेम होगा, ठीक है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, बोथ ए एंड सी। आगे बढ़ते हैं, if, if the radius of earth were to be increase by one percent, its mass remaining the same, the acceleration due to gravity on the surface of earth will, ठीक है, रेडियस अर्थ का इन वन परसेंट से इंक्रीज हो गया और मास इसका सेम है, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना हो जाएगी, टू परसेंट से इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a satellite is moving around the earth with speed v in a circular orbit of radius r, if the orbit radius is decrease by one percent its speed will be, ठीक है, जब डिक्रीज होगा वन परसेंट से तो इसकी स्पीड क्या हो जाएगी, इंक्रीज बाई जीरो पॉइंट फाइव परसेंट। उसी फॉर्मूले से फिर से कैलकुलेशन आप कर लेंगे, ठीक है। If two satellite of different masses are revolving in the same orbit they have same उसकी क्या हो जाएगी? वैसे क्वेश्चन रिपीटेड है तुरंत, स्पीड और टाइम पीरियड सेम होगा। आगे बढ़ते हैं, soap bubble soap bubble attains spherical shape due to किसकी वजह से अटेन करते हैं? सरफेस टेंशन की वजह से करते हैं। इसके सरफेस टेंशन के एग्जांपल्स आपको डायरेक्टली रटे होने चाहिए। तो सोप बबल का जो स्फेरिकल शेप शेप होता है वो किस वजह से होता है? सरफेस टेंशन की वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, spring constant of a spring depend on its. किसी भी स्प्रिंग की स्प्रिंग कांस्टेंट किस बात पर डिपेंड करेगा? उसके थिकनेस पे, उसके डायामीटर पर और उसके मटेरियल पर डिस्कस कर डिपेंड करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, length of seconds pendulum on surface of the moon where g one by six of the value of g on the surface of the earth is, तो कितनी हो जाएगी? वन बाई सिक्स मीटर्स हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Young's modulus of perfectly rigid body है, उसका यंग्स मॉडुलस क्या होगा? इनफाइनाइट हो जाएगा। ठीक है। Which of the following is most elastic, सबसे ज़्यादा इलास्टिक कौन होता है? स्टील होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका, when among the who among the following scientist discovered law of flotation. तो लॉ ऑफ फ्लोटेशन किसने बताया था? आर्किमिडीज ने बना बताया था कि कोई भी बॉडी फ्लोट कर रही है, उसका जो प्रिंसिपल था वो आर्किमिडीज ने दिया था। आगे बढ़ते हैं, a bird is sitting in a wire case which is hanging from a spring balance. If the bird start flying inside the cage, the reading of the spring balance क्या हो जाएगा? बी लेसर देन अर्लियर, तो पहले से क्या हो जाएगी? लेस हो जाएगी। Bernoulli's theorem is applicable to flow of liquids पे बर्नौली का थ्योरम अप्लीकेबल है। Which of the following physicist explain the existence of buoyant force. Buoyant force किसने बताया था? आर्किमिडीज ने बताया था। Modulus of rigidity of ideal liquid कितना होता है? जीरो होता है। आइडियल कोई चीज़ आइडियल है उसका मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। Velocity of rain drop attains constant value because of किसकी वजह से होता है ये? Viscous force exerted by air. Air जो विस्कस फोर्स लगा रहा है उसी की वजह से जो रेन ड्रॉप की वेलोसिटी होती है वो कांस्टेंट वैल्यू को अटेन करती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a liquid drop attains spherical shape due to surface tension. ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो स्फेरिकल शेप किस वजह से होता है लिक्विड ड्रॉप का? सरफेस टेंशन की वजह से। Principle involve in the absorption of water by soil क्या होता है? कैपिलरी एक्शन होता है। Insects can move on the surface of water without sinking due to surface tension of water. When a ball bounces off the ground, which of the following changes suddenly? क्या चेंज हो जाएगा? Its momentum. With increase in temperature the viscosity of क्या होगी? गैसेस की भी इंक्रीज होगी और लिक्विड की भी इंक्रीज होगी। ठीक है, तो अगर किसी बॉडी का आप चीज़ का गैस या लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ा देते हैं सॉरी यहाँ थोड़ा सा मिस, हाँ तो ये एक बार क्वेश्चन फिर से डिस्कस कर लेते हैं, कुछ थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गई थी इसमें। तो ये है with increase in temperature और the viscosity of, अगर आपका टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो विस्कोसिटी का पे क्या चेंज पड़ेगा? गैसेस के केस में ये इंक्रीज हो जाएगा और लिक्विड्स के केस में डिक्रीज होगा, ठीक है। ये रट के रखना है कि दोनों केस में इंक्रीज या डिक्रीज कैसे है, कन्फ्यूजन नहीं होना है। अगर आपका टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है लिक्विड्स का तो विस्कोसिटी उसकी डिक्रीज हो जाएगी, और अगर टेम्परेचर आपने गैसेस का इंक्रीज किया तो आपका उसकी विस्कोसिटी भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। अब अच्छे से क्लियर हो गया होगा I hope जो कन्फ्यूजन थी। आगे बढ़ते हैं। Fat can be separated from milk in a cream separated because of fat किस, जो ये सब जितने भी आपको बटर चाहे सेपरेट करना हुआ हुआ उस सब सबके पीछे एक ही फोर्स रिस्पॉन्सिबल होता है, वो होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है while ascending a hill the driver of the vehicle keeps the gear ratio. क्या करेगा गियर का रेशियो? आइदर इक्वल टू और ग्रेटर देन वन से रखना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Process of combining strings is known as, क्या कहते हैं इसको? कॉन्कटेनेशन कहते हैं, ठीक है। कॉन्कटेनेशन एक नया वर्ड से आपको जनरली आपने सुना नहीं होगा, ये क्वेश्चन कहीं भी आ सकता है, तो ये आप इसको रट लीजिए। Soap clean surfaces on the surface based on flotation. Which of the following is not a vector quantity. तो वेक्टर क्वांटिटी ऐसी क्वांटिटी होती है जिसके पास मास और प्लस डायरेक्शन दोनों हो, ठीक है। तो मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है, मोमेंट ऑफ फोर्स भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है ही। बट इलेक्ट्रिक करंट के लिए कोई भी डायरेक्शन ये नहीं बता, कभी भी जब इलेक्ट्रिक करंट को लिखेंगे तो हम फाइव एम्पियर्स करंट या यही बस बोलते हैं, ये नहीं बोलते five amperes current in the direction north south west, तो डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती इलेक्ट्रिक करंट के लिए, इसलिए एक वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ये एक स्केलर क्वांटिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है unit of Planck's constant is, क्या हो जाएगा? जूल सेकेंड हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Kilowatt is a unit to measure power को मेजर करते हैं। Light year is a measurement of, किसके लिए? स्टेलर डिस्टेंसेस के लिए मापने के लिए यूज़ करते हैं लाइट ईयर, क्योंकि बहुत ही लंबी डिस्टेंसेस होती हैं इसलिए लाइट ईयर में मेजर करते हैं। आगे बढ़ते हैं। Very small, very small time intervals can be accurately measured by, small को अगर करना है स्मॉल टाइम इंटरवल को तो एटॉमिक क्लॉक से मेजर करेंगे। Soaps clean surfaces on the principle based on surface tension पे बेस्ड होता है वो principle. Velocity of wind is measured by anemometer से मेजर करते हैं। Which type of molecular motion does not contribute towards internal energy, कौन नहीं करता? ट्रांसलेशनल नहीं करता, बाकी वाइब्रेशनल और रोटेशनल करते हैं।
आगे बढ़ते हैं, स्लाइडिंग फ्रिक्शन इज क्या होगा than the static friction. Sliding friction हमेशा स्टैटिक फ्रिक्शन से छोटा होता है, क्योंकि जब स्टार्ट में किसी भी कोई भी चीज़ रुकी हुई है उस समय स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा होता है जिसकी वैल्यू ज़्यादा होती है। एक बार जब मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है देन उस पर स्लाइडिंग फ्रिक्शन या काइनेटिक फ्रिक्शन लगने लग जाता है जिसकी वैल्यू क्या होती है, छोटी होती है। Earliest thermometer was developed by Galileo ने डेवलप किया था सबसे पहले थर्मोमीटर। नेक्स्ट है SI unit of temperature क्या है, केल्विन है। Correct value of zero degree Celsius on the Kelvin scale क्या हो जाएगा, two seventy three point one five हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि temperature at which both the Fahrenheit and centigrade scales have the same value. तो वो कौन सा टेम्परेचर है जिसपे फ़ॉरेनहाइट और सेंटीग्रेड दोनों सेम होते हैं, वो आपका टेम्परेचर है माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक बार ये केबीसी के एग्जाम केबीसी में भी पूछा गया था, जो कि अगर आप याद करके नहीं रखोगे तो बताना आसान नहीं होता है। इस तरीके से आपको अगर ये हमारी सीरीज़ पचास क्वेश्चन आज के ख़त्म हो गए, तो इस तरीके से अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही हो तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।